तो भारत के भविष्य की बात कर रहे हैं, भारत की कुंडली का अध्ययन कर रहे हैं, लगातार हमारे साथ बहुत विशिष्ट ज्योतिषाचार्य बने हुए हैं और एक बार फिर से उनका रुख करते हैं। पंडित ब्रजेंद्र जी आपके पास आ रहे हैं। जैसा कि आचार्य पद्मेश जी ने बताया कि अभी चुनौतियां बहुत हद तक बनी हैं, लेकिन इन चुनौतियों को अगर हम भारत के क्षेत्र में देखें, अगर किसी व्यक्ति की कुंडली की बात करते हैं तो उसके अलग-अलग अंगों का जिक्र होता है, भावों के हिसाब से, ग्रहों के हिसाब से किस किस भारत के हिस्से में समस्याएं ज्यादा हैं, कौन-कौन से हिस्से ऐसे हैं जो फलेंगे फूलेंगे और भारत का नाम रोशन करेंगे।
वृष लग्न तो भारत को सन उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद मिला और अभी राहु उसमें प्रवेश करने जा रहे हैं 29 सितंबर के बाद, यानी हम फिर से उन्हीं स्थितियों में आ जाएंगे जिसमें हमें स्वतंत्रता मिली थी।
जी।
कैसे मिली थी वो अलग बात है, लेकिन परिणाम तो हमारे सामने है, हमें स्वतंत्रता मिली। यह 18-18 साल का जो अंतराल राहु के साथ होता है, ग्रहण भी लगभग उसी से जुड़े हुए हैं। और ग्रहण में इस बार जो स्थितियां बनी हुई हैं वो गुरु और शनि की युति के कारण बनी हुई है। यद्यप उनके साथ पंचग्रही योग बन रहा है, सन उन्नीस सौ बासठ में अष्टग्रही योग था, सन 2000-2001 में भी पंचग्रही और षष्ठग्रही योग बना हुआ था, 1941 में भी इस तरह के योग बने हुए थे, यानी गुरु और शनि की।
जी।
गुरु और शनि जब युति करते हैं तो भारत को कहीं न कहीं से प्रभुता मिलती है, संघर्षों के बाद ही सही। सन उन्नीस सौ बासठ में थोड़ी सी झटका लगा था, लेकिन उसके बाद भारत स्वावलंबी बना और आगे चल करके वो चीन से भी लड़ने के लिए सक्षम हो चुका है और आज वह पूरी तरह सक्षम है। सन उन्नीस सौ बासठ से काफ़ी मिलता जुलता ग्रह योग इस समय है, लेकिन इस ग्रहण में एक ही अंतर है पिछले ग्रहण से कि इस ग्रहण की या युद्ध की स्थिति बन रही है।
तो क्या ये माना जाए कि युद्ध की स्थितियां बन रही हैं?
कोरोना तो साफ हो जाएगा सितंबर तक, सितंबर के बाद अब लड़ाई होगी हमारे आर्थिक वर्चस्व की, नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन बनने के लिए, सुपर पावर बनने के लिए। और जो चीन की जो रोड ऑर्गेनाइजेशन है, जो चीन बना रहा है ना, वन बेल्ट बना रहा है एक, जिससे चाहता है कि भारत भी उसके साथ सहयोग करे और हम अपने ही जो लुटे हुए हिस्से को, यानी पीओके के हिस्से पर हम कब्जा कर लेंगे, सियाचिन के बगल से कर लेंगे, लद्दाख में भी युद्ध होगा।
वन रोड जी, ओ बी ओ आर जी।
युद्ध के बाद ही स्थितियां संभलेंगी और यह स्थितियां नवंबर के बाद फिर बन रही हैं, क्योंकि धनु में शनि और गुरु ने युति करके यह जो प्रकरण किया कोरोना का और इस तरह के जो तनाव दिया, मकर में फिर गुरु और शनि मिलने जा रहे हैं और जब जब मकर में गुरु और शनि मिलते हैं, भारत के लिए एक बार संकट प्रत्यक्ष आता है और संकटोपरांत हम लाभ की स्थिति में बनते हैं, वर्चस्व की स्थिति बनते हैं।
जी। जी बिल्कुल, लाभ की स्थिति में आते हैं, लेकिन संकट बड़ा है, वो सबको दिख भी रहा है।
हम भारतीय कोरोना को रोकेंगे।
श्रुति द्विवेदी जी, जब लाभ की बात हो रही है और जैसा कि आचार्य जी ने बताया कि जो आर्थिक मोर्चे पर लड़ाई है वो बहुत बड़ी होने जा रही है। धन भाव अगर हम बात करें भारत की कुंडली की तो उसमें मंगल बैठे हैं, और वर्तमान परिस्थितियों की बात करें, ग्रहों की बात करें, गोचर की बात करें तो क्या हालात दिखा रहे हैं? आर्थिक जो लड़ाई होने वाली है उसमें क्या होगा?
आर्थिक जो वर्चस्व बनाना है, जो वर्ल्ड सुपर पावर बनना है, ये चीज़ से मैं बिल्कुल सहमत हूँ। और हाँ, ये जो चीन की जो रोड बेल्ट बन रही है, दिस वॉज द कॉज, ये ही शुरुआत थी। लेकिन हम अगर बात करें तो हम एक चीज़ को काफ़ी हद तक नज़रअंदाज कर रहे हैं कि 29 मार्च को जब जुपिटर का राशि परिवर्तन हुआ था, देवगुरु बृहस्पति अपनी उच्च राशि धनु से मकरस्थ हुए थे, नीच राशि में प्रवेश कर रहे थे, उस समय से सूर्य चंद्र के अलावा बाकी सारे ग्रह जो थे वो काल सर्प योग की चपेट में थे, यानी कि राहु केतु की चपेट में थे। 16 जून को जब सूर्य का राशि परिवर्तन होता है, हालांकि 24 मई को बुध का राशि परिवर्तन हुआ, बुध राहु की युति बनी मिथुन राशि में, तो कहीं हद तक चीज़ें 24 मई के बाद जैसे अनलॉकडाउन फेज़ वन हुआ वैसे खुली।
जी।
अब जब सूर्य बुध राहु एक साथ हो जाएंगे 16 जून से तो चीज़ें बेहतर होंगी। ये एक तरीके से फाइनेंशियली बेटर टाइम लेकर आएगा। लेकिन हाँ, सूर्य जब तक सूर्य अपने घर में नहीं आया, यानी कि आप समझ लीजिए 16 अगस्त तक नहीं बदला, तब तक चीज़ें बेहतर नहीं रहेंगी। जब वीनस भी, शुक्र का भी राशि परिवर्तन हो जाएगा और शुक्र जाके मृगशिरा नक्षत्र में आ जाएंगे।
जी।
मृगशिरा का जो प्रथम और द्वितीय पद होता है वो वीनस का ही नक्षत्र होता है, देश के बारहवें भाव में होगा। उस समय पर एक्सपेंसेस तो राइज करेंगे, लेकिन फॉरेन से हमें सपोर्ट भी मिलेगा और उसी टाइम से हमारी अर्थव्यवस्था 3 अगस्त से बेहतर होने लग जाएगी। इसके बाद जब 19 सितंबर को राहु का राशि परिवर्तन होगा तो ये राहु देश के लाभ भाव में आ जाएगा।
जी।
ये कहीं ना कहीं होम फ्रंट पे डिफिकल्टीज तो लेकर आएगा ही, लेकिन हाँ पार्टनरशिप्स में डिफिकल्टीज लाएगा। लेकिन आप देखेंगे कि कंट्री एज अ कंट्री हम फाइनेंशियली इकोनॉमिकली काफ़ी हद तक 3 अगस्त के बाद राइज करने लग जाएंगे और जिसका ज़्यादा प्रभाव आपको 19 अगस्त, 19 सितंबर के बाद डेफिनेटली।
मतलब तीन अगस्त के बाद मंगल होगा। डॉक्टर हरलीन कौर जी, अर्थव्यवस्था के मोर्चे की बात करें या अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की बात करें, चीन इस वक्त बहुत बड़ी चुनौती पेश करने की कोशिश कर रहा है। टैरो कार्ड क्या कह रहे हैं, क्या इस चुनौती से हम निपटेंगे और कितने बेहतर तरीके से निपटेंगे?
जी, चीन के लिए तो चुनौतियों का टाइम है ही। अगर मैं कार्ड देखूँ तो यहाँ पे काफ़ी प्रेशर स्ट्रेस का कार्ड आ रहा है, उनके ऊपर बहुत लोड रहेगा, काम का लोड, टेंशन, प्रेशर, स्ट्रेस, और वो सबका लाइक पूरा होल ऑफ the like सब लोग हर जगह उनको परेशानी दिखाई देगी, आर्थिक भी, इमोशनली भी।
जी।
और हैंगमैन का कार्ड है जो सैक्रिफाइस लेके आता है, तो काफ़ी सैक्रिफाइस स्ट्रगल करना पड़ेगा उनको, कई चीज़ों पे सैक्रिफाइस करना पड़ेगा। अगर वो समझौता करना चाहेंगे किसी चीज़ से तो भी उनको सैक्रिफाइस करने का जो टाइम है वो दिखाई दे रहा है। तो काफ़ी प्रॉब्लम का टाइम है। और भारत के लिए जो अगर मैं कार्ड्स देखूँ, भारत के लिए तो वही है, सेलिब्रेशन का टाइम है, फ्रेंडशिप का टाइम है। अगर भारत कहीं से किसी से लाइक दूसरी जगह से फ्रेंडशिप के भी चांसेस आएंगे, वहाँ से सपोर्ट भी आएगा, because ये फ्रेंडशिप का कार्ड है, सेलिब्रेशन का कार्ड है, तो अच्छा एक खुशी का माहौल रहेगा। तो यही कहा जाएगा कि end of this year like after September, October से काफ़ी पॉजिटिव टाइम दिखा रहा है, because card, cards happiness दिखा रहे हैं और पेशेंस भी दिखा रहे हैं।
जी।
लाइक थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा, बिकॉज अभी यही हो रहा है, सब लोग काफ़ी इम्पेशेंट हो रहे हैं। तो ये जो कार्ड आ रहा है मेरा टेम्परेंस का कार्ड है, ये पेशेंस लाने को कह रहा है, बिकॉज अगर पेशेंस होगा ना तभी वो अच्छा टाइम देख पाएंगे। अगर पेशेंस नहीं होगा तो अभी वो इतना मेंटली लाइक टॉर्चर डिस्टर्ब हो जाएंगे कि जो अच्छा टाइम आएगा ना उस टाइम को भी लाइक वो अच्छे से एंजॉय नहीं कर पाएंगे, देख नहीं पाएंगे, उसमें भी उनको नेगेटिव दिखेगा।
जी।
तो यही एक पॉजिटिव चीज़ है जो टेम्परेंस थोड़ा सा लाइक हमारे पुराणों में भी लिखा गया है और पुराने टाइम में भी यही लाइक सुनते आए हैं शुरू से कि थोड़ा सा सहज रखिए, पेशेंस रखिए।
बिल्कुल धैर्य रखने की जरूरत है।
ये टाइम पूरा निकल, हाँ जी, पूरा निकल चुका है।
आचार्य पद्मेश जी, आप लोगों ने हर भाव का विश्लेषण कर दिया कि किस भाव में ग्रहों की क्या स्थिति है और उसका परिणाम भारत के भविष्य पर क्या पड़ेगा। सप्तम भाव में भारत की कुंडली में केतु विराजमान है, उसका क्या परिणाम है? और दूसरा सवाल ये कि रोजगार का बहुत बड़ा संकट है और अनुमान यह है कि पूरे विश्व में आधी नौकरियां चली जाएंगी, मतलब जितने लोग जॉब कर रहे हैं करीबन 150 करोड़ लोगों की जॉब जाएगी। तो क्या वो संकट भारत झेल पाएगा या वो संकट और बड़ा होगा भारत के सामने, इतनी बड़ी आबादी है तो?
जनता का कारक ग्रह चंद्रमा है। अब चंद्रमा इस वर्ष का महामंत्री भी है। चंद्रमा की महादशा चल रही है। हमारे देश का नेतृत्व प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का है, उनकी भी चंद्रमा की महादशा चल रही, भाग्येश की दशा चल रही है। तो ये जो हमारे सामने समस्याएं हैं, इन समस्याओं से उबरने का समय 29 सितंबर के बाद में प्रारंभ हो जाएगा और ऐसा संकट नहीं आएगा कि हम भुखमरी के दौर से गुजरें।
जी।
हम बेहतर भारत को बनाने में सक्षम होंगे, भारत को एक दिशा देने में सक्षम होंगे, भारत की लोकप्रियता सारी दुनिया में बढ़ेगी, आर्थिक रूप से भी बढ़ेगी और हम जो तमाम प्रकार की परेशानियां हैं उनको नियंत्रण करने में भी बढ़ेगी। इसमें प्रधानमंत्री जी की बड़ी लोकप्रियता बढ़ेगी।
जी। और सप्तम में केतु जो है वो भारत के भविष्य पर क्या फल डालता है?
सप्तम का केतु जो है, केतु क्या देता है? महत्वाकांक्षी वृद्धि। सातवां भाव जो होता है वो रोजी रोटी का भी भाव होता है। भार्या का तो भाव होता ही है, लेकिन रोजी रोटी का भी भाव होता है। और केतु जो है विभिन्न स्रोतों से, आधा मंगल का मंगल द्वितीय स्थान पर बैठा है, जमीन से निकलने वाली तमाम सारी चीज़ों को, हमारा जो उत्पादन है, बिजली से उत्पादन होने वाली वस्तुओं का, हमारा उत्पादन जो है जो निर्माण कार्य में है, इन सारे सब चीज़ों के कारणों से हम रोजगार देने में भी सफल होगा भारत, और बेहतर महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति करने में भी भारत सफल होगा।
जी पंडित ब्रजेंद्र मिश्रा जी, अगर हम वर्तमान चुनौती की बात करें, कोरोना बहुत बड़ा संकट है। खासतौर से अगर हम दिल्ली की बात करें, गौतम बुद्ध नगर की बात करें और मध्य प्रदेश के कुछ जिलों की बात करें, यहाँ पर हालात लगभग ऐसे हैं कि लग रहा है कि काबू होंगे या नहीं होंगे। यहाँ के अगर हम भावों को देखें तो क्या इनसे निजात मिलता हुआ दिख रहा है? कोई ग्रह है जो दिल्ली, गौतम बुद्ध नगर और मध्य प्रदेश को बचा पाएगा?
देखिए, एक बात मैं कह दूं कि इस बार जो ग्रहण लग रहा है वो मंगल की राशि की बात दो तीन बार हो चुकी, हमारे सभी आचार्यों ने कहा।
जी।
और मंगल दूसरा काम ये कर रहा है कि जो मीन राशि में अवस्थित होकर के सीधे सीधे सूर्य, चंद्रमा और राहु केतु की एक्सिस पर अटैक कर रहा है। वो ये ग्रहण निजात भी दिलाएगा और एक ऐसी चीज़ करेगा वो इन नगरों में एकाएक कोई व्यवस्था इस तरह से होगी जिससे कह सकते हैं कि ऑपरेशन शल्य चिकित्सा एक विशेष प्रयास किया जाएगा केंद्रीकृत हमारी सरकार के द्वारा कि उसके लिए एक स्पेशल टीम आएगी जैसे एनडीआरएफ टाइप की, इस तरह की व्यवस्था होगी और हमें निजात मिलेगा।
जी। जी।
लेकिन थोड़ी सी त्रासदी तो इन जगहों पे बनी है, उसका परिणाम तो हमें थोड़ा भुगतना पड़ेगा। मैं दो बात और कह देना चाह रहा हूँ कि गुरु की जो स्थिति हमारी छठे भाव में है, गुरु जब अकेला कहीं बैठता है तो उस भाव का नाश करता है, तो शत्रुओं का नाश करता है।
जी।
गुरु सामान्य स्थिति हमें में हमें आगे नहीं ले जा रहा है उभार के।
जी।
जब हमारे पर शत्रु हावी होते हैं तभी हमारा बचाव करता है, शत्रुओं का नाश करता है। तो शत्रु हमारा कोरोना भी है, शत्रु हमारे दुश्मन भी है। और अभी आपने जो सप्तम भाव की केतु की बात की थी, जो हमारा लग्न का राहु है, हमें बड़ी ऊंचाइयां छूने के लिए प्रेरित करता है।
जी।
हम मंगल तक जाने लग जाते हैं, चंद्रमा पर जाते हैं, हम बहुत से यान बनाते हैं और बहुत सी अच्छी फसल बनाते हैं और विज्ञान का प्रसार करते हैं। केतु उसकी टांग खींचता है, यानी जैसे हमारा जो धन अभी सुरक्षा पे लग रहा था, अब हमें थोड़ा सा मनरेगा पे लगाना पड़ेगा, टीमिंग मिलियंस को खिलाना पड़ेगा, मजदूरों का पोषण करना पड़ेगा, टिड्डी से जो हमारी फसलों का नुकसान हुआ है।
जी। ठीक है। श्रुति जी, एक सवाल और भी है। 80 दिन से ज्यादा हो गए हैं देश के लोग लॉकडाउन में बंद हैं, हालांकि अनलॉक वन हो गया है फिर भी बंदिशें बहुत हैं। सबके मन में सवाल ये है कि क्या आगे की जिंदगी बंधन में ही कटेगी?
जी।
तो ये बंधन टूटेगा या बंधन बरकरार रहेगा? भी कुछ ऐसे योग हैं।
देखिए तीन, जी जी देखिए 30 जून के बाद जब गुरु अपनी राशि में आएंगे, वक्री होंगे, तो वो अगर हम देश की कुंडली से देखें तो गोचर के दृष्टिकोण से छठे भाव में आएंगे और जहाँ जब भी अच्छा पॉजिटिव ग्रह जाता है ना अपने घर में, तो वहाँ पे चीज़ें बेटर करता है। तो हाँ, जैसे अभी आचार्य जी ने बोला, मैं इनकी बात से बिल्कुल सहमत हूँ कि हाँ, दुश्मनों, चाहे वो रोग हो, चाहे वो शत्रु हो, चाहे वो लोन्स हो, उसका नाश करेगा। जहाँ आपने पूछा कि अनलॉकडाउन और कितने दिन तक चलेगा, लॉकडाउन कितने दिन तक चलेगा, मेरे प्रिडिक्शन थी कि 24 मई के बाद चीज़ें बदलेंगी मर्क्यूरी ट्रांजिट के बाद।
जी।
अभी आप देखते जाइए, 16 जून सूर्य बुध राहु हो जाएगा, ये कॉम्बिनेशन बहुत कारगर रहेगा। मंगल के राशि परिवर्तन के बाद, हालांकि मंगल का जो राशि परिवर्तन हो रहा है 18 जून को, ये चीज़ों में डिफरेंस लाएगा। ये वापस एक परिस्थिति बना सकता है कि लोगों को अपने घरों में एक नियम के अनुसार या फिर फेज्ड अनलॉकडाउन को थोड़ा सा और फेज आउट करना पड़े, ऐसी एक परिस्थिति बनाएगा।
बिल्कुल, मतलब नियमों में रहकर लोगों को राहत मिल सकती है। यहाँ पर वक्त एक बहुत छोटे से ब्रेक का है, लेकिन बता दें कि ब्रेक से पहले पवन जी मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या की राशि बता चुके हैं, लेकिन ब्रेक से वापस आएंगे तो तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन की राशिफल भी पवन जी से जानेंगे और चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
जो तीन जी।
यहाँ पर वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, फौरन हाजिर होते हैं।